हेलो दोस्तों, मैं Pankaj Kumar, welcome to POWERWILL. Today we will discuss about PM Modi to be conferred with Lata Mangeshkar यानी कि लता दीनानाथ मंगेशकर अवार्ड। और हम इसमें और भी कई चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे कि यह अवार्ड है क्या, किस फील्ड में दिया जाता है, और सबसे बड़ी बात हम लता जी के बारे में डिस्कस करेंगे कि ऑल we know कि अब ये हमारे बीच नहीं रही हैं, she was such an great soul. तो चलिए हम अपनी वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो देखिए, हाल ही में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी हैं उनको लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार दिया जाएगा ऑन the 24 अप्रैल, जो कि क्या है 80th birth anniversary है मास्टर दीनानाथ मंगेशकर, जो कि एक सिंगिंग लेजेंड और फादर भी थे सिंगिंग के। अब आगे मैं आपको इनके बारे में बताऊंगा। बात करें तो देखिए, जो मास्टर दीनानाथ मंगेशकर स्मृति प्रतिष्ठान चैरिटेबल ट्रस्ट है, उन्होंने कहा है कि इस साल से यानी कि 2022 से ये इस अवार्ड को स्टार्ट कर रहे हैं। किसके लिए, नाम किस पे है इनका है दीनानाथ मंगेशकर, लेकिन किसके मेमोरी या किसको ट्रिब्यूट करने के लिए, तो ये लता जी यानी कि जो latamangeshkar हैं उनको ट्रिब्यूट देने के लिए 2022 से ये अवार्ड स्टार्ट किया जा रहा है। अब बात करें नेक्स्ट, तो देखिए जो latamangeshkar जी हैं, आप सभी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि इंडिया के लिए एक बहुत ही बड़ा, एक मैं समझता हूँ कि एक सैड मोमेंट था कि 6 फरवरी 2022 को मल्टीपल ऑर्गन फेलर होने की वजह से इनकी डेथ हो गई, ठीक है। और एक और बात मैं बताऊं, इनके लिए नेशनल शोक रखा गया था। तो देखिए आप ये न्यूज़ देख सकते हो, द हिंदू का आर्टिकल है, PM Modi to receive inaugural Lata Dinanath Mangeshkar award. ये 12 अप्रैल का आप न्यूज कट देख सकते हो। तो देखिए वीडियो में आगे बढ़ें उससे पहले आप सभी से मेरा क्वेश्चन है, आप इस क्वेश्चन का आंसर नीचे डिस्क्रिप्शन में जरूर दीजिएगा। बाकी वीडियो के लास्ट में आपको इसका आंसर मिल जाएगा कि जो latamangeshkar जी हैं उनको भारत रत्न किस ईयर में दिया गया था, 1969, 2001, 2020, सॉरी ये 2008 होना चाहिए, टाइपिंग एरर हो गया, और 2020। तो इसका आंसर नीचे जरूर दीजिएगा, ठीक है। तो और उससे भी ज़रूरी सूचना, अगर आपको हमारे सारे लेटेस्ट नोटिफिकेशन चाहिए, सारी पीडीएफ चाहिए, तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना मत भूलिएगा, ठीक है। जो आप powerwill सर्च करोगे मिल जाएगा, या फिर जो आपको लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो ये भी ज्वाइन कर लीजिएगा। अब बात करें इसके बारे में, तो देखिए जो दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार है इसको 2022 जैसा मैंने कहा, यानी कि इसी ईयर से हर ईयर यानी कि साल में हर बार दिया जाया करेगा एक इंडिविजुअल को, यानी कि एक इंडिविजुअल को दिया जाया करेगा इन डिफरेंट डिफरेंट फील्ड, ठीक है। और किस लिए, जिन्होंने काम करा है, जिन्होंने path breaking spectacular exemplary contribution दिया है नेशन और पीपल और सोसाइटीज के लिए, ठीक है। और बात करें तो किस फील्ड में दिया जाएगा, तो field of music, drama, art, medical and social work, तो इन सारे फील्ड्स में इस अवार्ड्स को दिया जाएगा, ठीक है। और तो अब बात करें कि हम दीनानाथ जी कौन थे, तो देखिए बात करें master Deenanath ji who was a monumental contribution as a singer, musician, stage artist. इन्होंने बहुत ही अच्छा कंट्रीब्यूशन दिया और ये एक इंस्पिरेशन है पीपल ऑफ महाराष्ट्र और इंडिया के अंदर फॉर the music industry, ये भी याद रखिएगा। और अगर मैं आपको और बताऊं तो देखिए जो दीनानाथ मंगेशकर जी हैं ये क्या है, फादर हैं किसके, लता मंगेशकर जी, आशा भोसले, मीना काडिकर, उषा मंगेशकर। आपने इन सबके गाने कभी ना कभी सुने होंगे, वेदर आपको याद हो या नया याद हो, लेकिन आपने जरूर सुने होंगे। खासकर जो 90s के बॉर्न हैं उन्होंने तो जरूर अच्छे से सुने होंगे, ठीक है। तो ये देखिए अब बात करें तो जो सिनेमा का फील्ड है उसमें किसको दिया जा रहा है, ये जैकी श्रॉफ और ये कौन है, आशा पारेख, इनको दिया जा रहा है किसमें, मास्टर दीनानाथ पुरस्कार अवार्ड दिया जाए किसमें, डेडिकेटेड फील्ड ऑफ सिनेमा, ये भी याद रखिएगा। और बात करें राहुल देश पांडे, तो ये भी मास्टर दीनानाथ अवार्ड को रिसीव करेंगे किसमें, म्यूजिक के फील्ड में, याद रखिएगा म्यूजिक के फील्ड में, ठीक है। While he best drama award will go to play Sanjay Chhaya, ये भी याद रखिएगा। और मैं आपको अगर लेटेस्ट और भी बात करूं इसमें तो देखिए मास्टर दीनानाथ पुरस्कार आनंदमयी पुरस्कार will given to the Nutan Mumbai tiffin box supplier charity trust dedicated service in the field of social service. ये क्या करते हैं, टिफिन सर्विस प्रोवाइड कराया था। ये देखिए कुछ इस तरीके से महाराष्ट्र के अंदर, चूंकि मैं समझता हूँ एक सोशल वर्किंग का बहुत ही अच्छा काम है, तो इनको भी इसी फील्ड में ये दिया जा रहा है, ठीक है। I hope आपको समझ आ गए होंगे सारे, बस आपको याद रखिए इनके नाम। तो जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था I hope आपने अटेम्प्ट कर लिया होगा। तो इसका क्या राइट आंसर क्या है, आपने I think attempt जरूर किया होगा। तो इसका राइट आंसर है, चलो मैं आंसर दे ही देता हूँ, मैं आपसे ज़्यादा वेट नहीं कराता हूँ। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी, ठीक है। ये भारत रत्न आप देख सकते हो। अब ये देखिए अगर बात करें हम latamangeshkar जी के बारे में तो देखिए 1969 में इनको पद्म भूषण मिला, 1989 में दादा साहेब फाल्के अवार्ड मिला, 1999 में इनको पद्म विभूषण मिला एंड 2001 फाइनली इनको भारत रत्न से नवाजा गया by the president of India. और बात करें इनके बारे में तो देखिए टोटल 81 अवार्ड्स इन्होंने जीते हैं और नॉमिनेशन 98 अवार्ड्स में हो चुका है इनका, याद रखिएगा, सच एंड ग्रेट सोल, ठीक है। आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो ठीक है, आपसे मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में, तब सबके लिए गुड बाय।